आवर नेक्स्ट कोशन इस राइट इच आफ फॉलॉइंग इन शॉर्ट फॉर्म जो भी डिजिट दी हुई हैं उनको हमें शॉर्ट फॉर्म में लिखना होगा तो हम इसे इस तरह से लिखेंगे 4561 तो सबसे पहले 4561 इन सभी को हम प्लस कर देंगे 1654 तो हमारा एंसर होगा 4561 उसी तरह से सेकंड इग्जामपल है 7000, 700, 700, 700 उसके नीचे और 7 वन्स के नीचे ही वन्स को लिखेंगे 7077 तो हमारा एंसर होगा 7707 आवर नेक्स्ट कॉस्ट्चन है counting by 5, write the numerals from 3037 to 3072 counting by 15, write the numerals from 9023 to 9113 counting by 50, write the numerals in reverse order reverse order मतलब होता है, reverse means ultra उल्टी गिंती यहां पर आपको count करनी है जो 2010 से लेके 1600 या फिर 1660 तक जानी चाहिए तो हम first solve करते हैं यहां पर इसमें 5 बूला गया था 55 का gap करके 55 का skip करके हमें आगे लिखना है तो 3037 में हम 5 plus कर देंगे 3037 में हम 5 plus करेंगे 7 and 5 12 1 carry 3 1 4 0 and 3 आवर नेक्स दिजिट इस 3042 3042 में हम फिर से 5 plus करेंगे 5 to 7 4 0 3 आवर नेक्स दिजिट इस 3047 3047 में हम फिर से 5 plus करेंगे 5 plus करेंगे 7 and 5 57 ये हमारी skip counting होगी ये pattern हमको ऐसे ही follow करना है अगर 15 से पूछा है तो हम 15 plus करेंगे अगर 50 पूछा है तो हम यहाँ पर 50 लिख करोर्स को प्लस करते जाएंगे आवर नेक्स्ट कोशन इस लुक अट दे पैटर्न एंड फिल इंड ब्लैंक्स पैटर्न को देखिए और ब्लैंक्स को फिल करिए यहाँ पर भी same जैसे आप अभी 5, 15 या 50 को प्लस कर रहे थे उसी तरह से यहाँ पर आपको उतना ही प्लस करना है जितने की गैपिंग बीश में है तो सबसे पहले हम गैपिंग को पता करने के लिए कितने की गैपिंग है उसको हम देखेंगे तो हम 23 में से 16 माइनस कर देंगे 13 माइनस 6, 7 and 2 will become 1, 1 माइनस 1, 0 यानि की 7 की गैपिंग है तो हम 37 में 7 प्लस करेंगे तो हमारा नेक्स आएगा 7 से 14, 1 कैरी 3, 1, 4, नेक्स डिजट इस 44, 44 में फिर हम 7 प्लस करेंगे हमारा एंसर होगा 51, 51 में हम फिर 7 प्लस करेंगे, आवर एंसर इस 58 and 58 में हम फिर 7 प्लस करेंगे, आवर एंसर इस 65 next, आवर एंसर इस आवर इग्जामपल इस 1050, 11, 1100, 1150, 1200, तो सबसे पहले हम 1100 में से 1050 को माइनस करेंगे ताकि हमें पता चल जागी स्किपिंग कितने की हो रही है 10-55, 0 and 0, इस स्किपिंग हो रही है 50 की, तो हम यहाँ पर 50-50 प्लस करेंगे 1200 में हम 50 प्लस करेंगे So, आवर एंसर इस 1250 1250 में हम फिर से 50 प्लस करेंगे 5, 5, 10, 3, 1, आवर एंसर इस 1300 and next, आवर एंसर इस 1350, इसी तरह से हम काउंट करते हुए आगे बढ़ेंगे Thank you Our next question is, arrange the following numbers in ascending order Ascending order means होता है बढ़ते हुए क्रम में यानि सबसे पहले हम सबसे छोटी डिजट लिखेंगे उसके बाद उससे बड़ी उससे बड़ी और सबसे बड़ी डिजट होगी सबसे पीछे जैसे यहाँ पर example में हम लेते हैं 7896, 6978, 8,967 9,687, 6,897 तो सबसे छोटी डिजट है 6,897 तो इसको हम सबसे आगे लिखेंगे 6,897 नेक्स है 6,978 आवर नेक्स डिजट इस 7,896 नेक्स डिजट इस 8,967 लास्ट डिजट इस 9,687 सेकंड इग्जाम्पल में उसी तरह से देखेंगे 5,410, 5,014, 5,104, 5,041, 5,401 and 5,140 तो सबसे छोटी डिजट है 5,014 तो उसको सबसे पहले हम लिखेंगे 5,014 नेक्स डिजट इस 5041, 5,041 नेक्स डिजट इस 5,104, 5,140, 5,401 नेक्स डिजट इस 5,410 इस आवर असंदिग और इस आवर